तो गाईस हमारे chapter number 15 चल रहा था similarity एक लाइस टैंथ आई से बोड का chapter number 15 है similarity इसमें question number 5 किया था तो question number 5 में थोटा सा रह गया था वो तो question number 5 देखते हैं इसमें क्या किया था हमने तो question number 5 में कुछ इस type से हमें given था कि एक एंगल A B C है जो आपका twice है एंगल A B C आपका twice है किस एंगल के एंगल C के तो अगर एंगल C को हम X लेट करते हैं तो यह हमारे दोनो X और X हो जाएंगे या पिर हम कह सकते हैं कि यह पूरा एंगल हमारा 2X होगा और यहां पर यह भी क dB । यह वाएं, C B और B C C B और BA C B यह वाली साइड और यह B A इन दोनों साइट्स के रेशो की किसके एकवल है? इन दोनों sides के ratio एकोल है cp into cp ratio pa के इसको हमने कैसे सो किया था कि हमने इस line को extend किया था इतना extend करना है कि यह इस parallel line को cut कर दे है ठीक है यहाँ पर हमने BP के parallel line draw की थी c e और फिर हमने AB side को produce किया था और यह produce line c e को cut करती है यहाँ पर e पर मिलते हैं दोनो e पर join होते हैं तो फिर हमने क्या गिया था कि अगर यह दोना angle equal है यह x है तो यह भी x होगा क्यों क्योंकि यह corresponding angles है से क्योंकि अगर आप इस टायब से कुछ देखो इसकों इस टायब से यह हमारा के अगर हमारे यह यह यहाँ इननल होगा क्यों क्यों कि दूने ना interior से तो यह वाला एंगल होगय थे हमारे अपर ऑनको यह बना रहे हैं ला एग Communist की अकोर्डिंग हमने दिखाया था हमने पर यहां पर जीए में यह एसी ट्रेंगल में prophecy अगर पैरलल है हमारा इसी के तो तो हम भाई बीपीटी थियोरं के अकोर्डिंग है पर बोल सकते हैं यह नहीं पर इन्होंने निस्टेक्स दे दिया यह वाला नेक्स्ट में चाहिए आपको या फिर हम इसको डिरेक्ट कहतें Bpt theorem क्या कहते है कि अगर कोई भी लाइन ट्रेंगल में पैरलल है किसी भी साइड के तो वो दो साइड्स को इक्वलरेश्यों में डिवाइड करती है तो डोना और फेलल है तो और देखो अप डेखो यह शो सब्सक्राइब कि निचे पर और इसके साइड वाला प्रूफ में कुछ इस टाइब से कह रहा है कि AB और BC का product इस बार ASB और BC का product चाहिए आपको किसके equal BP ये वाली side भी आगे देखो BP and CA के product के तो अगर ये वाली side आरी होगी हमारी तो कोई ऐसा कोई triangle लिया गया होगा जिसमें ये वाली triangle side आरी होगी तो हमने क्या क्या है इस बार हम ले रहें triangle ABP को इस बाले ABP को similar दिखाएंगे complete triangle ABC के कैसे अब देखते हैं इसको कैसे similar दिखा सकते हैं आपर हम अगर हम दिख रहें in triangle ABP and triangle ABC complete triangle ABC में आप देखो ये complete triangle है और ये छोटे triangle है इन दोनों में ये वाल angle को मना रहा है तो angle A, angle A को मना रहा है आपर तो हम angle A को equal बोल देंगे आपर angle A equals to angle A common है हमारा ये common हो गया and यहाँ पर देखो ये वाला जो angle है ABP ये वाला जो angle है हमारा ABP X है और यहाँ पर ये वाला angle X है बड़े टर अंगल में हमारा ये वाला angle X है तो ABP equal है angle ABP equal है किसके angle B, C, A के या A, C, B, K A, C, B, K ठीक है ये given है हमें तो therefore हम कह सकते हैं कि दोनों triangle similar हैं लेकिन similarity लिखेंगे कैसे इनको order में लिखना बहुत ज़्यादा है important है तभी हम corresponding sides लिख सकते हैं इसमें तो अगर हम इसे ABP लिख रहे हैं अगर हम इसे ABP लिख रहे हैं तो इसको हमें क्या लिखना पड़ेगा देखो A, A angle इसका छोटे वाले का जो A है बड़े वाले का भी वो A है ठीक है तो A का place सेम रहेगा क्योंकि दोनों A एक्वल दिखाए हमने फिर फिर छोटे वाले का जो B है बड़े वाले का वो C है छोटे वाले का जो B angle बनना है उसको बड़े वाले में ये C angle पर बन रहा है तो इसे बोल देंगे A, C और इसमें क्या बच जाता है बड़े वाले ट्रेंगल में A, C और B बच जाता है तो इसमें B लिखेंगे याँपर तो by angle angle postulate से हमने इसको क्या प्रूफ कर दिया है कि ये क्या होगा हमारे similar और अगर ये similar हो गए है तो इनके corresponding sides का ratio equal होगा A, B, A, B और A, C का ratio किसके equal होगा B, P, B, P और B, C ये C, B, K and A, P और A, B ये ratio हमारा equal होगा अब इसी के according अगर हम इसमें से select करें A, B, C चाहिए हमें A, B, A, B आ रहा हो हमारा उपर A, B, A, B, C, A, C और B, P तो इसको ले लेंगे हैं मुरा हमारा solve जाएगा तेको A, B into B, C हो रहा है A, B into B, C होगा equals to A, C into B, B, A, B, P हो रहा है तो ये ही हमें प्रूफ करना था A, B into B, C, A, B into B, C B, B into C, A, ठीक है B, B into C, ये हमारा proof हो गया इसका part तो अब हम question next करते हैं अपना question number 6 question number 6 में कह रहा है कि इने triangle ABC, एक triangle है हमारा ABC, एक triangle है, कोई भी triangle ABC डोना लेते हैं यहाँ पर, हमने ये triangle ABC डो किया है अब इस ABC triangle में क्या बोल रहा है कि BM, BM perpendicular on AC BM perpendicular है किस पर AC पर, and CN CN perpendicular है किस पर AB पर, CN CN perpendicular है AB पर तो show करना है हमने AB ratio AC, AB ratio AC, किसके एकोल BM ratio, CN and AM ratio AN, अब अगर हम इन ध्यान से देखें तो ये कब proof होंगे हमारी जब हम इन दोनों ट्रेंगल किसको, ये वालना ट्रेंगल B, A, M ये वालना ट्रेंगल और C, A, N ये वालना ट्रेंगल ये वालना जो ट्रेंगल है इसको अगर हम क्या कर देते हैं, similar proof कर देते हैं तो हमारा ये proof हो जाएगा तो अगर हम to prove करना है आपको, to prove में क्या करके दिखाना है कि BM, AB ratio AB ratio, AC किसके एक्वल है BM ratio, CN and ये ओलसे एक्वल है AM ratio, AN के इसको prove करने के लिए हम क्या करेंगे दोनों ट्रेंगल को similar proof करेंगे, देखेंगे इन ट्रेंगल किसमें AMB बोल सकते हो इसको यह फिर ABM बोल सकते हो ABM ABM किसके को करेंगे दिखाना होँ है TRIANGL ये A, B, M हो गया ये AC n के AC n को करेंगे तो हम दोनों में के दिखाना है दोनों में Angle A common है इस वाले TRIANGLE में भeis Angle A ये आ रहा है इस वाले ट्रेंगल में भी अगर हम देखें तो और इस वाले ट्रेंगल में भी एंगल ट्रिंगल क्या हो जाएगा हमारे पास ?thereFORE ट्रिंगल A M B क्या हमने इसको सही ॉडर में लिखा है अगर हम इसे लिख रहे हैं A B M और इसको क्या लिखना पड़ेगा हमें इसको क्या लिखना पड़ेगा मैं A दोनों का A सेम है तो A का प्ले सेम रहेगा इसका M90 इसका N90 तो इसका N यहाँ पर होगा A N अच्छा A B लिया है न पहले हमने A B लिया है तो हमने अगर यहाँ B लिया है तो यहाँ पर भी हमें C लेना पड़ेगा और इसका जो M है इसका M90 यह तो इसका N90 यहाँ पर N लेना पड़ेगा by angle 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 से हमने इसको क्या कर दिया similar proof कर दिया अगर इस similar हो गया तो इसके क्या होगा यह apply करेगा इनके corresponding side का ratio equal होगा AB और AC का ratio किसके equal BM और CNK और equal AM और ANK यह तो प्रूफ करना था होगा हमारा प्रूफ यह प्रूफ करना था हमें question number six नहीं बिल्कुल सिंपल question था है हमारा question number seven देखते हैं question number seven था हमारा कह रहाए कि इना given figure given figure में D E जो हमारा D E यह वो parallel है BC के तो इसका figure लेते हैं हम तो कुछ टाइप इस टाइप से इसका figure दिया उसमें यह पर डी पैरलल दिया है हमारे BC के इसमें डी पैरलल क्या है BC के तो given में लिख सकते हैं इसमें कितने similar triangles बन सकते हैं सभी के PS बताने हैं आपको कि यहां पर ओल पेर्स बताने हैं यहां पर अब करना है कि आँआ है नहीं कि जिसको अव्ल में सब्सक्राइब करना कि find the length of me core and dm इन दोनों की lens find तो अगर हम हम इसको करते है तो क्या होगा इसमें तो अगर हम से देखें देखें से इसमें कितने similar triangles आ रहे यह वाला ए किसके similar और आ रहा हैu Jay kya रहा है और यह ओर राई इसके होगा corresponding आंगल यह वाला एंगल को जाओ कि विल्कुल सेंगें इसके फिसके एंगल क्या हो गए हमारे सिमलर हुगे तो हम यहाँ पर लिख देंगे ट्रेंगल इसको प्रोव कर दिखा सकते हो ड्रेंगल A M E similar होगा triangle A N C K A N C K similar होगा ऐसे ही triangle A D M A D M similar होगा किसके A B N K A B N K similar होगा ठीक है यह वाला angle इसके उक्षल और यह वाला angle इसके उक्षल या फिर कह सकते हैं यह वाला angle common और also इसमें एक और similar triangle होगा A D E यह वाला भी तो A D E जो होगा हमारा complete A D E जो होगा यह भी तो similar होगा किसके A B C K A B C K Yes होगा यह भी तो अब अगर इसमें यह है तो हमारा M E की length find करनी है M E की length find करनी है और D M की length find करनी है D M की length find करनी है आप देखो आप कि अगर यह दोनों ट्रेंगल सिमलर रहा हैं तो इनकी साइट T.S कि एन सी यह इंप्लाई करेगा एएं रेशो ए एन किसके क्वल एम इए रेशो एन सी और किसके क्वल एई रेशो एसी ठीक है यह होगा अब एम नहीं गिवन किया एन नहीं गिवन किया ME, ME given क्या है, नहीं, ME given नहीं किया है, AM और AN नहीं given क्या है, ME, ME given नहीं क्या है, ME हमें find करना है, NC given क्या है, 6, AE given क्या है, 15, और AC अगर हम पूरा AC लेंगे, तो 15 प्लस 9, कितना हो जाएगा, यह 24 हो जाएगा, अब आपको सिर्फ ME find करना, तो आप इस वाले पार्ट को ले सकते हो, अपना use करने के लिए, तो इस वाले पार्ट को अगर हम लेंगे, तो ME equals to 6 इदर आ जाएगा, multiply में 6 into 15 divided by 24, 6, 4, 24 हो जाएगा, 4 से इसे divide कर लोगे, ME की value कितने हो जाएगी, 4, 3, 12, point, 53 आएगा, 4, 7, 28, औ की आजाएगा, 3, 7, 3, 75 cm, अब अगर आपको, अब देखको यह वाले रेश्यों जो होगा, आपका, AM और AN का रेश्यों होगा, वो ओल्सका लोगा, 15-24 के लिए, तो इसी का use हम इस वाले साइकन में, यूज़ करेंगे, किसको find करने में, DM को find करने के लिए, तो if हम कह सकते ह आपर, इसका साइकन पार्ट अगर हूं यूज़ कर रहे हैं कि if, A, D, M, similar है हमारा किसके, triangle, A, B, N, K, to A, D, upon A, B, किसके खुलोगा, DM, upon B, N, औरी किसके खुलोगा, A, M, और A, N, K, ठीक है, तो A, D, A, D, नहीं पता हमें, A, B, नहीं पता हमें, इससे कुछ लेना भी नहीं है, हमें तो DM find करना है, तो DM और BC का relation ले ले लेंगे हम यहाँ पर, DM और BC, DM हमें find करना है, B, N, B, N की वेले 24 गीवन की है, A, M, देखो, A, M, और A, N का relation, हम यह वाल रेशय यूज़ करेंगे, इसके लिए, ठीक है, इनका दोनों का ratio क्या तो कितना होगा, 15 नेशों, 24, बस ही 24 से 24 का एंसल, DM इक्वल्स टो कितना आगया, 15 cm आगया, simple दा question बिल्कुल, यह होगा, question number 7, question number 8 करते है, question number 8 देखते हैं हम यहाँ पर हमारा question number 8 गीवन क्या है कि इनना given figure, A, D, A, E, equal है यहाँ पर हमारा, A, D, A, E, equal है तो इस ताइप से इसने figure given किया है, यहाँ पर, कि A, D और A, E आपका क्या है, equal है, A, D, N, A, E, A, D, A, E, A, E, आपका equal है, D, E, and C, A, D, and A, E, equal है, that means यह angle आपका equal होगा, and also given क्या किया है, इसने, also given किया है कि A, D का square, A, D का square, B, D, into, E, Z, के equal है, तो A, D, equals to A, E, लिखेंगे हम, and A, D, square, equals to कितना है, मैंने पास, B, D, into, E, C, के equal given किया है, आप यहाँ पर कहना आएगी, proof क्या करना है आपको, to prove कि triangle, A, B, D, जो है आपका, वो similar है, triangle, C, A, E, के, करते हैं इसको proof, तो अगर हम इसे दिहान से देखें, कि हमें किसको proof करना, A, B, D, को किसके equal, C, A, E, के equal proof करना है, तो हम इसको proof करने के लिए क्या करेंगे, तो यह जो हमें, यह दिया है आपका, side, यह इसका use क्या करेंगे, हम यह दोनो side equal होंगी हमारी, और अगर यह दोना angle हमारे equal हम लैट क्या हिए, यह वाले एंगल कितने होंगे, यह होंगे हमारे 180-X और यह वाला कितना होगा, यह भी हमारे 180-X हो जाएगा, यह दोनों के सम्भाण 80 होगा, एंड आपके पास जो यह AD स्कॉएर दिया, इसका क्या यूज है, इसका यूज क्या है, इसका यूज हम, क्रोस्पणिंग रेशिन लेंगे साइट्स का रिचो कैसे आप ед ले लो ad इस वाले ट्रैंगल के साइड हो गई, इसको ad into ad लिखойさ कते हो eqals to bd into ec अब हम क्या करेंगे ad कि इस वाली say okay Luर इसवाट्रेंगल के एक साइड लेंगे क्या भीडी इस वालेbacks United है नहीं हम क्या लेंगे इसके निचे हम प्ले लेंगे E うk हम कया लेंगे कि इसके निचे क्या लेंगे हम XC लेंगे वालक और यह वाला व्री दर ली के आ ऐसे बी डी अपन एडी फिके लेकिन देखो एडी और एसी का रिशो और बी बी ऑर एडी यहां पर थो एक ट्रेंग्ल के आ गया दोनों इस एडी को लिख सकते न तो आ पर एडी अपन एस्ट एक्वास्ट सब्सक्राइब अब देखो आप कि इस साइड एडी और ईसी और ईसी का रिशो जो है वह सेंगे किसका बीडी और एक रिशो के हैं बीडी और एक रिशो है और इनके बिट्विन बनने वाला एंगल इक्वल है वंभी एक है कि इसके एंगल ज की इसके मतलब कर्सपंड़निक साइडस हमने के लिए इस पर बनने वाला एंगल इसके एकवल होगा C के तो हम इसको क्या लिखेंगे A अगर यहां पर क्या लिखेंगे तो यहां पर क्या लिखेंगे ट्रेंगल C यह वहां पर अगर हमने D लिखा है तो यहां पर E लिखेंगे कि और अगर हैंपर हमने विलिखा है तो बीट के कोला है डवल्ल टिकवाला भी कि इसके इसके आपकोल है टि के कोल एक कोम है एकले है तो इससे इए पुलते आप लिख सकते हो तो ये हो ओगा हमारा आधा प्रूफि ये करना था 국1 में घौट मhesनीः पना निंधा कि है अब तो अगर हम इसको करते हैं यहां पर इस टाइप से इसका फिगर गीवन किया है और यहां पर यह Q यह P और यह D and B यह D and B C और A इस टाइप से फिगर गीवन किया इसने यह वाली साइड इसके पैरलल है तो यह दोने ट्रेंगल को अगरेंट होंके मतलब सिम्लर होंगे आपके फैंड थो आपको भी पी बीपी यह वाली साइड यह वाली साइड यह व्यांग रिखा देंगे लिखेंगे इन ट्रेंगल इसको d o q d o q and triangle b o p b o p यह triangle हमारा b o p दोनों में देखों यह वाल angle इसके एककल होगा क्या है यह alternate interior angle angle q d o किसके एककल दिखा देंगे हम triangle o b o b p k and angle o q d o q d हम किसके एककल दिखा देंगे o p o p b k यह दिखा देंगे हम o p b k therefore triangle क्या हो जाएगा हमारा d o q similar हो जाएगा triangle b o p k by किसे angle angle से by angle angle यह imply करेगा कि d o और b o का ratio o q o q और o p और यह d q into b p के ratio के बराबर आपको चाहिए b p और d o b p और d o इनको हम equal रख लेंगे d o upon b o और इसको रख लेंगे हम किसके एककल d q upon b p इसको हम ले लेंगे आपर और इससे value आपकर लेंगे अपनी find कर सकते हैं तो यह क्या हो जाएगा हमारा यह वाला पार्ट हमारा क्या हो जाएगा d o इसको हम क्या कर लेंगे वुट कर लेंगे टीक्यू की value 8 विएधी वेल्यू सिक्स तो यह जाएगा 48 cm तो यह करना लएगा पूश्य नंबर नाइन जाएगा था वोश्य नंबर जिसमें एंगल B किया है प्शाइब है यहां कोई एंगल ब्याजों बना रहा है यह हमीने लिख लिया विए ड्यर्ट यह वाला के ओप्र है इसको ट्रीख सकते हैं यह हमारा यह अंगल है द्लिख सब्सक्राइब एंगल B, A, C, आफे ट्रेंगल A, B, C is obvious and A, B and A, B and A, C are equal, A, B and A, C are equal तो A, B, A, C equal होगे तो यह वाला एंगल इसके equal होगा P is the point on side B, C, P कोई point side B, C पर B, C in such that P, C equals to, P, C equals to 12 cm इसमें P, C 12 cm है P, Q and P, R are perpendicular on side A, B and A, C, P, Q किस पर perpendicular है A, B side पर और P, R किस पर perpendicular है A, C side पर P, Q and P, R are perpendicular on the side A, C, A, B and A, C respectively if the P, Q, if P, Q is equals to 15 cm P, Q 15 cm अगर and P, R 9 cm है 9 cm find the length तो P, B तो P, B की length बताओ कितनी होगी तो P, B की length कब बताएंगे जब दोनों ड्रेंगल similar होगी तो simple सी बात है तो यहाँ पर अगर आपको क्या करना है find करना है length of length of P, B अगर find करना है B, P, B बोल दो, B, P बोल दो तो solve करेंगे हम इसको कैसे सबसे पहले हम देखेंगे in triangle B, Q, P में B, Q, P में and triangle किसमें C, R, P में क्या है दोनों similar हैं yes similar हैं कैसे angle B equal angle C के angle B, Q, P B, Q, P equal angle C, R, P के each 90 ठीक है therefore triangles क्या हो गए therefore triangle B, Q, P क्या हमने सही order लिखा है तो B, C के equal है तो यहाँ पर भी हम C लिखेंगे C, R, P, yes Q90, R90 है यह सही लिखा है हमने by angle, angle सही क्या हो गए similar हो गए तो इनकी corresponding sides कर ESO equal होगा यह imply करेगा corresponding side B, Q upon C, R किसके equal Q, P Q, P upon, R, P B, P upon C, P ठीक है अब हमें चाहिए किसको B, P चाहिए हमे तो जिस इसकी value सिंदे रखे उसकी value रख लेते है B, Q की value नहीं दिये C, R की value नहीं दिये and Q, P की value Q, P की value दिये 15 तो हम 15 रखेंगे R, P की value दिये 9 तो यह 9 रखेंगे B, P की value हमें find करनी है B, P C, P हमें given किया 12 तो 12 अब क्या करेंगे हाँ पर इस part को equal लख लेंगे तो यहाँ पर 15 रखेंगे किसके equal होगा B, P upon 12 तो इस 12 को अगर हम इदर multiply में करते हैं यहाँ पर हम तो यह हो जाएगा B, P इसकी value प्याँ गई B, P की value 20 तो यह करना था question number 10 में simple question था question number 10 question number 11 देखते हैं क्या है question number 11 में true false देए है question number 11 में true false देए है देखो कहारा कि state true or false true or false बताने है सिर्फ आपको कैसे बता सकते हैं simple इसको read करना है आपको बताना है two similar polygons are necessarily congruent तो ऐसा जरूरी है कि अगर figure similar है तो congruent हो जाएगा नहीं ऐसा नहीं हो सकता है क्यों नहीं हो सकता है यह false है क्यों नहीं हो सकता क्योंकि similar triangle का size same नहीं होता और congruent क्या होते हैं हमेशा ही same size के होते हैं तो यह वाला false है कुंग१्रänn ट्रιंगल होते हैं हमेचा लेकिन सिमिला ट्रینुकल्फण नहीं होते कि प्वोंके ग्याओंगांगा Terminal हमेचा नहीं तो क्या प्वास थैंकलमें में मैं। तो इसे लोगे क्यों कि इसटी एंगल सिक्स्टी नहीं कुछ कंडिशन में इक्वल हो सकते हैं लेकिन सभी कंडिशन में इक्वल नहीं होंगे जैसे हमें एक इसले श्रेंगल ले लेते हैं जिसके इक्वल एंगल है 50-50 और यह आएगा हमारा कितना 80 क्यूकि इनका ईसे हम दूसरव एक्वल ट्रेंगल लें लेते हैं जिसके दोना एंगल 40-40 है तो यह वाला एंगल एंगल कितना है और क्या है कोई दू हैंगल सहीं नहीं नहीं आ रहें तो निसेसरली नहीं है कि वो पास सभी है toальным बास सभी है छй्छिफ टू आइसोसेल इस ट्रैंगल हमेशा ही सिमलर होंगे ये वासær क्योंकि अगर आप आईसोसेल इस राइट अंगल ट्रैंगल बनाओंगे तो गांटी एक तो 90 रहेगा और दोन एक वढ़ेंगे तो तो यह एंगल हमेशा 45 और 45 के होंगे आप कोई भी दूसरा ऐसा ही ट्रेंगल बनाओगे उसमें भी यही कंडिशन फोलो होगी कि अगर यह 90 तो यह 45 और 45 होंगे तो यह true है इसे ट्रेंगल इसमें इसमें ऐसा हो सकता है कि अगर एक एंगल सेम आगे दोनो आइसले स्ट्रेंगल का तो वह सिमलर हो सकते हैं तो इसको हम ट्रू करेंगे ठीक है इसे ट्रू को बोलेंगे सब्सक्राइबर नहीं होने सर्फ मिन दिवाइड इंटू इंटू इनटू प्रोपोर्ष्ण सेग्मेंट यह बात सही है यह भी चुर्य और अब प्रेरी वेक्ट प्रॉचन में भादें क्या होते हैं प्रोचनल रिफिन र फाव फ्रोचन्ल सेग्में बनाते हैं यह तर इसके साथ इसके साथ इक्वल होता है यह twy ट्रैंग्ल्स हम इसा घ्या होते हमारे सिंजाें यह उप्षिन हमारा क्रेक्ट मुप्शन है र मीत देखते हैं अपना यह प्रफृर्ण कि ゃ यह हुआ पर सब्सक्राइब यह सब्सक्राइबन यह यह एंगल गेकर धी इसमें पर पर कि यह जी ऐफ जी एफ दी होर एप यहाँ पर बोल रहा है कि जी है यहां पर प्रेपेंडिकुलर से हैं जो हमारा डी है जो हमारा डी एच वो है यह 8 cm है हमारा cm नहीं धिया इसने DF कितना एक हमारा कितना है 12B 3000B1ख जी जी यह हमारा 12 प्लस तो है video कितना यह पूरा इप PRI एक्स – 1 है के si assi कि पूरा कमप्लीट है हमारा four x plus 2 यह यह कह रहाएं अब हम्हां वे समे फॉत ऐंद करना है इससे कैसे हैं गुंत को ना यह स्फिर है, इसको कि एको करेंगे का देंगे कैसे अगर हम देखें इन डर्ग सिणीग है, G in triangle G HD में and triangle किसमें देखें EFD में EFD में तो हमारा क्या होगा दोनों में देखो यह angle D common है angle D common है और angle इस वाले triangle में GHD में GHD क्या है हमारा 90 है और इस वाले में इए हैं ये है उडी एता है और फोक दीहावी हमारा क्या है 20 इमारे स्क्राइवर थे है ढूलती मोडी में धूर्शर में थीट एक्वानकें से में यह H 90 और यह F 90 यह पर यह बच जाता है यह इंप्लाई करेगा कि G H और E F का रेशो किसके एको लोगा H D और F D के और किसके एको लोगा G D और E D के ठीक है यह होगा हमारा तो आब इसमें हम वैल्यू रख लेते हैं G H की वैल्यू दीए है तो आब इसने में जी एच की वैल्यू नहीं दीए है और G H हमें विए नहीं करना है ठीक है इसएट की वैल्यू दिए के वाल्यू osaurus ऑलजी की वैल्यू डी है जीडी घीडी हमारा कितना है जीरी पूरा 3ए 1-1 और E D हमारा वोई रा की तना ऐ है 4X प्लस सटो इस से आमें गी 1-1 की यह करनी है और दी इसके एक्वल है हमारी 4x प्लस 2 के यह फाइंड करनी है हमें तब बस हम पहले x value find कर लेते हैं फिर यह वाली value find कर लेंगे x value find करने के लिए इसको equal रख लेंगे हम 8 upon 12 इसके एक्वल 3x minus 1 upon 4x plus 2 4 से cancel करेंगे 4 2 जा 4 3 जा इसको cross multiply कर लेंगे 2 into 4x plus 2 2 और 3 into 3x minus 1 2 4 जा 8x plus 2 2 जा 4 3 3 जा 9x minus 3 3 जा 3 यह अब इसको कर लेते हैं solve 8x minus 9x आएगा यह plus का इदर आकर यह 4 जाएगा यह हो जाएगा minus x equals to minus 7 x की value कितने हो जाएगी 7 x की value 7 हो जाएगी हमारी अब हम इसमें value find कर सकते हैं dg की वी और d e की वी dg क्या है 3x minus 1 है इसका मतलब यह कितना आएगा 3 x 7 minus 1 that means 3 721 minus 1 equals to 20 यह आएगा हमारा 20 and d e कितना आएगा हमारा d e हमारा 4x plus 2 तो यह 4 x की value कितने आएगी 7 plus 2 7 plus 2 7 for the 28 28 plus 2 कितना आएगा यह 30 तो यह आ रहा है इसका 20 and 30 answers आ रहे हैं इसके तो यह हमारा question number 20 12 question number 12 वे हमारा question number 13 करते हैं question number 13 देखते हैं कि कह रहा है कि d is a point on a side b c of a triangle a b c triangle a b c कर लेते हैं आपर हम triangle a b c a b c a b c a b c d is a point on a side b c b c पर कोई point d a d is a point on a side b c of a triangle a b c such that angle a dc such that angle a d or c यह वाला जो एंगल है equal to the angle यह एंगल हमारा किसके एक्वल है एंगल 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 इस वाले एंगल के एक्वल है पूरे complete एंगल के तो प्रूव करना है हमें तो प्रूव प्रूव करना है कि c a का square c a square किसके कलोगा c b into c d के कलोगा अब देखो हैं आप पर c a का है c a यह c a two times आ रहा है तो यह c a two times कब आएगा अगर यह दोनों triangle में repeat हो और जिन दोनों triangle को हम क्या गर रहे होंगे प्रूव कर रहे होंगे तो जिन दोनों triangle को हम similar प्रूव कर रहे होंगे उन दोनों triangle में a c come two times आएगा जब वो दोनों triangle में यह ज़ोगा तो हम क्या करेंगे चोटे triangle को और इस बड़े वाले triangle को similar प्रूव कर देंगे कैसे इन triangle c a b या a b c निख सकते हो simple and triangle अन्ट ट्रैंगल क्या लिखेंगे यहांपर cda या अड c में क्या देखा हमने कि एंगल c दोनों में common था एंगल c equals to angle c दोनों में common यह common लिख देंगे हम पर एंगल ADC इसका जो angle ADC है इसका जो angle ADC है वो किसके equal एंगल B है C के equal to Angle B C के equal एंगल ये given है Therefore triangle क्या हो जाएंगे हमारे अब देखो इसको लिखेंगे कैसे लिखेंगे कैसे इस दोनों में C को में है तो पहले C लिख लेते हैं इसका भी C चोटे वाले का भी और बड़े वाले का C, A, B, C हमने बड़ा एंगल पहले लिया था, तो C, अफिर इसमें लिखा हमने, A और B, C, A, B अगर इसको लिखा हमने, तो इसको कैसे लिखेंगे, इसको भी देखो, इन दोरों का C को मन था, तो C, A, इसका A जो है, इसका D है, और इस की corresponding side का देशों देखेंगे, C, A, C, A, C, D, किसके उक्वल, A, B, और A, D, A, B, और A, D, and B, C, and A, C, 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 A इसमें इसमें मिल रहा है इसमें मिल रहा है सीज्ड़त उपन दोलगा ऑसी एपों इसमें सब्सेद़ेगे सब्सक्रायगा और यहां पर सेफटायर्टान देखता है COS No c21 देखते हैं तो vast आप को चनम देखते हैं हमारा के रावे। क्या आप तै यह मारे पास राइट आंगल्स से लाइड एड एंड एसका फिगर भी हमारा इसी पे जैसा जैसे हमने भी किया था कोशन तो इसका फिगर ट्रोकर लेते हैं आपड यह इसका फिगर होगे हम आप के योगा हमारा इह बी इस आयम अभी कह रहा है कि AC 10 cm है AP कितना है 15 cm है PM कितना है PM हमारा है 12 cm PM 12 cm है तो प्रूव करना है हमें तो प्रूव कि ट्रेंगल ABC ABC सिमलर है किसके ट्रेंगल AM PK यह तो हो गई हमने पहले किया है और इसमें 2nd में find क्या करना है find करना है AB and BC की length को find करना है करते हैं इसको तो simple है यह हमारा question तो अगर आपको ABC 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 ट्रेंगल ABC सिमलर प्रूव करना है किसके ट्रेंगल AM PK तो हम इसमें क्या क्या दिखाएंगे दोनों का एंगल A common दोनों का एंगल A common ठीक है दोनों में इसमें B90 एंगल ABC 90 और इसमें एंगल AM P90 AM P90 यह common यह E90 therefore triangle क्या हो गए therefore triangle ABC ABC क्या हो गया हमारा similar होगे triangle AM P90 अगर यह similar होगे आपाई एंगल एंगल से तो इनकी क्रोसपनिंग साइट का रेशो एकपल होगा means AB upon AM का रेशो BC upon MP और upon AC upon AP के रेशो के एकपल होगा तो यहां पर यह हो गया हमारा तो अब यहां पर इसकी value प्रक्स लेते हैं जिस जिसकी value दिये हमें AB की value दिये है नहीं AB find करना है AM की value दिये AM AM की value भी नहीं दीजने हमें वैसे हम AM की value find कर सकते हैं अब देखेंगे BC दिया हमें BC नहीं दिया MP दिया है MP दिया हमें 12 equals to AC दिया हमें AC दिया है 10 AP दिया हमें AP 15 दिया है AP दिया हमें 15 देखो BC की value find कर सकते हैं हम यहां पर कैसे इस वाले relation से हमें यहां पर क्या find कर सकते हैं BC find कर सकते हैं तो BC find कर लेते हैं पहले यह 12 into 10 upon 15 3 से cancel कर गिया 3 4 जा 3 5 जा 5 2 जा और यह हो गया 4 2 जा 8 BC equals to 4 2 जा 8 तो BC हमारा क्या हो गया 8 हो गया तो BC अगर 8 हो गया तो A भी आप निकाल सकते हो अब आप कैसे पाइचा गया थे वरम यूजिंग पाइचा गया थे वरम अगर हम देखें इंट्रेंगल ABC में ABC में देखें हम तो हाईपोटेनस का स्कार किसके एक्ट को होगा पर्पेंडिकुर्ट प्लस बेस के स्कार हाईपोटेनस क्या होगी तो टैन का स्कार वैसे स्कार से 6 आने आएगा क्यों कि ट्रिपलेट होती है एट शिक्स और टैन तो पी की वेल्यों हम एट ले रहे हैं बेस अगर हम अब लेट कर रहे हैं तो यह आएगा 100-88-64 एबी इसको है 64 को माइनस कर देंगे अगर हम तो आएगा 36 और 36 किसका स्कार रूट है 6 का इसलिए एबी की वेल्यों आएगी 6 सेंटीमीटर यह आ रहे है 8 सेंटीमीटर यह आ रहे है 6 सेंटीमीटर तो यह होगे हमारा कोशन नमबर 14 कोशन नमबर 15 करते हैं 15 में कह रहा है given RS and PT are the altitudes of the triangle PQR एक triangle PQR है हमारे पास यहाँ पर एक triangle क्या है PQR है PQR और इसमें हमारे PT इसे PQR ले लेते हैं और इसमें हमारा क्या है RS RS and PT are altitudes यह PT क्या है यह RS and PT क्या है altitudes हैं उसे triangle तो आपको प्रूफ करना है क्या तो तो प्रूफ करना है हमें कि first करना है कि triangle PQT similar है कि इसके triangle QRS के and second triangle PQ into QS equal है किसके RQ into QTK ठीक है RQ into QTK करते हैं हम देखो इसके प्रूफ को सबसे पहले देखो गर आपको PQT किसके इसमें क्यों से qrs के qrs के पॉल चाहिए तो हम क्या करेंगे इसमें तो qrs के पॉल चाहिए तो क्या करेंगे इसमें तो simple हम लेंगे इन triangle PQT and triangle RQS में क्या कर सकते हैं दॉनों q common है angle q क्या है दॉनों में common है यह common लिख लिए हमने अर्म एंगल PqT में ये वाला PT q है PT q है जो इकर हमारा RS q k eft a यहां पर इसने थोड़ा सामिस्टेक किये कि PQT PQT लिखा है और QRS लिखा है QRS PQT PQT और QRS P को Q के equal दिखा दिया है इसने P को Q के equal दिखा दिया लेकिन हम ऐसे नहीं लिखेंगे इसको एकदम correct order में लिखना है आपको कि triangle PQT जो होगा PQT जो होगा वो किसके similar होगा triangle RQSK कैसे दोनों का Q को में है तो Q का place दोनों में same लेना चाहिए यह T पर 90 है यह S पर 90 तो इस पर T तो इस पर S होना चाहिए तो दोनों correct order होना चाहिए by angle angle तो by angle एंगल एंगल चे क्या होगा हमारे similar proof हो गया अगर यह similar proof हो गया तो अब आपको पर रूफ करना है कि PQS PQ QS का product किसके इंको लाएगा RQ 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 और QT के तो इसका corresponding sides ले रहते हैं PQ और RQ किसके इंको QT QT और QSK और PTN RSK एक्वल इनकी क्रोस्पंडिंग साइट करें सो आगे कैसे लेते हैं प्रोस्पंडिंग साइट पहले PQ तो इसमें RQ फिर QT तो इसमें QS फिर इनका endpoint PT और RS ठीक है इस टाइब से लेते हैं अब आपके पीक्यू और QS तो बस इसको इसको इप ले इसमें हो जाएगा हमारा PQ अपून RQ किसके एकवल QT अपून QSK यहीं हमारा इंप्लाइब करेगा क्या कि पीक्यू इन्टु क्यू एस किसके एकवल RQ इन्टु क्यूटी यह हो गया हमारा प्रूब तो यह करना है आपको प्रूब करना है तो इसे अगर हम ध्यान से देखें आपको इस टाइब से बनाया आए इन्हों ने यह A, B, C, and D यह E, यह P, यह F, यह R, अब यह कह रहा है कि प्रूफ करो क्या प्रूफ करो तो प्रूफ कि DP इन्टू CR का प्रूबक्ट इसके एकुला है DC इन्टू PR के तो अगर हम इसमें देखें डीपी का रही है डीपी लाइन का रही है डीपी लाइन आ रही है यह छोटी सी लाइन जो है dp CR का रहा है सी आ Dazu इस बड़े वाले में Cr C.D का रहा है DC तो हमने यह वाली साइड मिली यह वाली साइड मिली। तो हम क्या करेंगे यहां पर इस वाले ट्रेंगल को यह जो ट्रेंगल हमने हाइलाइट किया इसको और यह वाला एपी डी को हम क्या कर लेंगे कॉन ग्रेंट प्रूफ कर लेंगे ठीक है तो इसको कॉन ग्रेंट प्रूफ कर लेते हैं तब देखेंगे इसके corresponding side का ratio क्या आएगा देखेंगे इंट्राइंगल किसको dpa को dpa को एंट्राइंगल किसको rpc को तो अगर हम इसमें देखते हैं तो हमारा angle ये वाल अगर क्या आएगल आरे के खुला रहा है क्यों क्यों कि ये क्या है हमारे alternate interior angles ऐसी सेम ये वाल angle इसके खुलाएगा alternate interior angles इनको लिख सकते हैं यहापर a a dp a dp किसके खुलाएगा पी आर सीके अन एंगल डी एपी एंगल डी एपी किसके खुलाएगा ये अनको दी आर सी पीक है क्या ये क्या है दो अल्टने इन टीर आप लिख सकते हैं और इन टीर आंगल हिए हैं देरफ्पोर ट्रैंगल डी पी ए सिंटर हो जाएगा डीपी एकिसके डी इंगल किसके एक्वार के ऑ करेगा कि डीपी और करेशो किसके डीपियर प्यरी करेशो किसके इक रिख लेंगे डीपी अपन आर्पी किसके पर अपन पॉल आप इंदोनीटिपलाई करूं आप लिख एँ पी ना वारा तेनको मुल्टिपलाई करेंगे तो बीपी इंटु आर्ची या सी या इसके पूलाएगा एडी इंटू ार्पी या पियार के एडी इंटू टीक है लेकिन हम इस एडी को भी तो चंज कर सकते हैं हम सीडी चाहिए हमें सीडी लिख सकते हैं क्योंकि ये दो साइड तो इक्वल औहूंगी है हमारी होल साइड इक्वल इक्वल उगaking यहां लिख सकते हैं क्योंकि सभी साइड एक वन ही तो होगे अमारा प्रूप तेक है यह करना है कोश्चंन नम्मर 16 करते हैं अब कोश्चंन नमर 17 करते हैं कि सेवंटी में किस टाइप से फिगर दिया इसमें यहां पर यह फिगर की बन किया है कि यहां पर नाइटी है कि यह स्वरी पर्पेंडिकलर दिया एक कि सी बी ए और ए और कह रहा है कि टू प्रूफ कि रूफ करके दिखाना है कि एफ भी और किस का रेशो कि इसके इसके को लाए बी कि और इडी और बड़े वाली उप FB FB खाय है आपर इसमें तो याँ पर FB, यह ज़ुस्फ है तasting A, D AD खाय है आपर A, D यह यह बड़े वाली साइद BC खाय है BC यह जोटी वाली साइद FB भी आ रहा है मतलब FBB भी आ रहा है और BC भी आ रहा है तो इसका मतलब इसमें चोता वाला ट्रेंगल लिया है इसने ये वाला चोटा वाला ट्रेंगल लिया एंड लिए बरभाला ट्रेंगल की दुन के को ख़या और इसमें ये भी कह रहा है कि f b को तो सब्सक्राइब Merci यहां पर लिखेंगे हैं इंत्र भी है फिर दिक दिक लिखा इसम बंड़ तो legal किसके को लोगा ए गतिए यहां पर ए लिखेंगे ठीके मेरा यह बाइगनल किसके करें लोगा है किसके को लोगा चए तो हम बचेका इहां गिण है कैसे देखो इसमें दोनों 90 है यह भी 90 है F C B 90 है और एंगल A E D 90 है यह है इज 90 डिगरी एंड एंगल F B C F B C इक्वाल है एंगल F B C किसके एक्वाल है एंगल F B C किसके एक्वाल है A D E K इसे गीमन कहा सकते हो यह पर कहा सकते हो कि अग इफ F B equals to F D then एंगल B must be angle D therefore triangle F B C किसके similar हो गया triangle A D E के similar हो गया by angle angle similarity यह imply करेगा कि F B और A D का देश हो किसके यह करोगा B C B C और D E K यह दो प्रूफ करना था थर्ड बाला अब लिखो भी मत ठीक है यह प्रूफ आपका कि क्यूपर 90 है अगर जी क्यूपर 90 है अगर यहां पर अगर ने लेते हैं पी त्यू आर में पी क्यू आर में अगर क्यू नाइंटी ए और यहां प्या करते हैं Q90 है और QM perpendicular है QM क्या है परपेंडिकुलर है QM perpendicular है to PR पर परपेंडिकुलर है तो प्रूफ करना है मैं सबसे पहले सबसे पहले फर्स्ट प्रूफ करना है हमें कि PQ का स्क्वायर किसके एकल होगा करना है कि QR का स्क्वायर और प्रूर्फ की स्क्वायर ने करना है क्या कि तर्फ पर प्रूफ क्यू आर प्रू होगा क्योडिकुलरिकुलरिक्स के E54 के अब गृत किम पूर्वमहें और इससे पहले में इन दोनों को प्रूज़ करनी होगा इन तोनों से इन तोनों से ही यह धर वाला प्रूफ है कैसे है देखते हैं अब фин Back करते हैं अगर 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 हमें चाहिए टुकासर स्कॉर्स पी क्यों ठटटाम साना चाहिए दोनों इन ट्रेंगल मैंने चाहिए दिन दोनों ट्रेंगल को आप सिमिलर दिखा रहे हो तो हम करेंगे इन ट्रेंगल पी एम क्यू में पी एम क्यू में एंड ट्रेंगल पी क्यू में इन दोनों ट्रेंगल को हम सिमिलर दिखाएंगे कैसे देखो दोनों पर एंगल पी एंग किसके को ला रहा है PQ M के को ला रहा है PQ R के सोरी PQ R के को ला रहा है therefore दोनों ट्रेंगल के आओ गए हमारे दोनों ट्रेंगल के आओ गई है similar हो गए PMQ similar हो गए ट्रेंगल PQ M के और इसको अमने correct order में भी लिखा है already by angle PQ M PMQ PMQ किसके PQ PQ R के PQ R को होना है पसोरी PQ R होगा है अपर PMQ PMQ PQ R के ठीक है अब यह imply करेगा कि PM और PQ के रहे सो इसके को लाएगा MQ और QR के रहे सो के और यह फ्रूफ करेगा कि PQ अब और P R के अब इससे अगर हम करते हैं तो हमें कह चाहिए PQ का इसकार चाहिए तो PQ यहां पर यह रहा और PQ यहां पर यह रहा तो हम इस वाले पार्ट को इकोर लग लेते हैं तो PM अपन PQ किसके एकल होगा PQ अपन P R के तो PQ पी की इदर जाएगा तो यह PQ का स्कार हो जाएगा और यह हो जाएगा PM इंटू PM इंटू PR इक्वल्स टू PQ स्कार यही तो हमें चाहिए था हो गया फर्स्ट पार्ट प्रूफ इसका Similarly अब इसका Second Part भी प्रूफ कर सकते है ठीक है चल्ब हम इसको यही पर ही करते है Second Part मेíं हम ब calcul Q R का स्कार तो Q R के स्कार के लिए हम कह लेंगे Q R के स्कार के लिए कह लेंगे हम इन दोने ट्रैंगल को लेंगे किन दोने ट्रैंगल को Q R Mr M P को R Q P को लेंगे हम ठीक है तो यहाँ पर R Q P लिया हमने R Q P लिया है इन दोने ट्रेंगल को भी हम समिल दिखाएंगे कैसे देखो R दोनों में common आ रहा है R M Q में भी R आ रहा है और R Q M P में भी R आ रहा है फिर और जो हम इक वर दिखाएंगे क्या R M Q को किसके एकवल R Q P K पर तो यह इंपलाई करेगा क्या कि ट्रेंगल R M Q सिमलर हो गया किसके R Q P K by Angle Angle अगर ही सिमलर हो गया तो यह इंपलाई करेगा कि R M और R Q का रेश्यो किसके एकवल होगा M Q और Q P K और यह किसके एकवल होगा R Q और R P K है यह हमें चाहिए qr का इसका पार्ट को इस बार किया लेंगे खुल ले लेंगे तो आर एम या एमार आर क्यू या क्यू आर प्यार ठीक है कि अंधिया कर लेंगे इसमें आर प्यार इसको क्या लख सकते हैं MR और PR कब product कि Singapore के QR के product कि अब इसे देखो first equation इसे देखो second equation अब इन दोने equation का अगर हम add कर देते हैं इन दोने equation का अगर हम add करते हैं adding equation first and second first and second equation का अगर हम add करते हैं तो क्या हो गा यह वालब part इधर की तरफ add हो जाएगा हमारा PM into PR plus MR में हो एन्ट पी आर है इक वर्स्ट इंहां पर यह क्राइप यह वथे पीक्यू का सक्ट्र इधर वाला पार्ट ऑनने इदर प्लस किया है याप है सब्सक्राइब प्लस किया आप देखों सिर्वह प्लस्यार уж यह अरøre कोमना रहा है अब देखूँ, पी एम और अइमर क्या है, पी एम और एम और अ handlar क्या है, यह प्र या, पी अर मिलेगा। ये पी इस पी आरी मिलेगा, ये पी आरी ये पी एल ये भी थे पी आरी स्क्रायर ौजाएगा, बस यह हम ब्रूफ ना था, और यह पाysłबर के सिर्क हरो ये हो गया हम हमारा कौशन नम्मर 18 होगया है हमारा क्वेशन नम्मर 19 करते हैं अब हम करसों नम्म 19 है हमारे पास है को डैंक नायकर लियक्तरलल एक एक ड्रीच में एक पर दीघ्री जो बीपर 90 डिए तो हमें करना इसमें अगर आपर ट्रेंगल बना लेते हैं इस से जो कि बीपर 90 वार्य होकि इसमें A B C उन बीदी पर पर 니टिक देकर पर बींदी से पर jewels इस यह से और कीकिव लिए सिल एकोल स्टूप 10 सेंटीमिटर सेटेंगर एगर एन्ड बीडी एट सेंटीमीटर है बीडी एट सेंटीमीटर है तो एडी कितना होगा यह बताना है अप इन दोनों ट्रेंगल को कौन ग्रेंट पर्व कर दो similar proof कर दो कैसे करेंगे दोने triangle को similar proof देखो let कि हमने यह वाला angle है x अगर यह x है तो यह 90 होगा यह 90 है तो यह कितना होगा 90 minus x होगा कैसे अगर हम देखें दियान से इन triangle A, B, B में देखें A, B, B में angle A आपने x let किया angle D हमारा angle A, D, B है 90 है और angle A, B, D यह कितना होगा यह हमें find करना है A, A, B, D अगर हमें find करना है तो इन तीनों angles का कितना होगा 180 angle A हमने x let किया A, D, B, 90 है यह हमें find करना है A, B, D A, B, D कितना होजाएगा 180 तो यहाँ पर यह कितना होजाएगा यह minus होजाएगा हमारा A, B, D यह माइनस हो जाएगा 180-90-X एंगल ABD कितना हो जाएगा 180-90 90-X तो यह एंगल हो जाएगा हमारा 90-X और अगर यह 90-X हो गया तो ऐसे ही अगर हम इसको X ले रहे हैं और इस बड़े वाले अगर हम बड़े वाले ट्रेंगल में देखें सिमिलर कर रहे हैं कि एंगल एंगल एगल जो है हमारा वो किसके वराबार है इसका जो एंगल A है वो इसके एंगल D, B, C के बरावर है D, B, C के बरावर है ठीक है एंड एंगल जो इसका है यहाँ पर 90 इसका 90 ले सकते हो आप दोनो 90 ले सकते हो कि A, D, B किस एक्वल है किसके C, D, B के therefore triangle क्या होगा है हमारे similar होगा है D, D दोनों में common है तो यह बचा B, D और यहाँ पर C किसके एक्वल है इसके B के एक्वल है तो यहाँ पर C, ठीक है भाई एंगल एंगल तो यह होगा हमारा तो अगर यह दोनों क्या होगा है हमारे similar होगा है इसका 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 लोगा means A, D upon B, D means B, D upon D, D upon D, D upon D, C यहाँ पर C, D किसके एक्वल A, B upon B, C के अब इसमें B, D का स्कार किसके एक्वल दिखाना है B, D का स्कार A, D into A, C के एक्वल होता है कि B, D का स्कार A, D into D, C के एक्वल होता है यह कैसे दिखाएंगे हम तो अब देखों यहां पर इस वाले रूल से यह AD into DC or CD किसके को लोगा BD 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 square ठीक है यह relation आयता है हमारा कि BD का square जो बीच वाली साइड होगी इसका square किसके को लाता है इस वाले part के AD और CD के square की है वो उस product के AB into CD के product के इसी की help से हम इसको solve करेंगे अब हम कैसे यह 10 cm दिया यह 8 cm दिया AD आपको find करना है simple अगर आपको AD find करना है इसमें find AD तो क्या करेंगे अब हम AD find करने के लिए क्या करेंगे BD की value रखेंगे 8 8 का square AD की value हमें find करनी है CD की value हमें 10 given की है यह हो जाएगा 88 is 64 AD into 10 10 से इसे divide करोगा तो कितना आएगा 10 से दिवाइड कर देंगे तो AD की value कितनी हाजाएगी 6.4 यह हमारा first part इसका ऐसे ही अगर हम से किन पार्ट देखते हैं इसी में इसका अगर हम से किन पार्ट देखते हैं कि आगे एसे कितनी हो जाए हमारी याइस, इसे कितनी हो जाएh, 18 cm, AD कितना हो जाएh, 6 cm, तो find करना है, अगर हमें, find BD हैं, अगर हमें BD find करना है, तो अगर इसका अलग separate figure बना लेते हैं, यही वाला, B, A, C, यह कहा रहा है कि A C A T N A C A T N A Pूरा A T N A और A D कितना 6 है तो A D अगर 6 है 6 cm है तो यह कितना होगा 12 cm होगा B D की वैल्डी बतानी है स्पाइब सिंपल था हम क्या करेंगे B D का इस्पायर किसके इकवल A D इन्टू C D के तो B D के इस्पायर इकवल्टू A D कितना 6 पर C D कितना 12 B D किसके फोल हो जाए गरे अंडरूट 6 इंटू 12 यह कितना आएगा अगर मिसे इस व्रें 6 के फेक्टर 2 2 3 12 के फेक्टर 3 2 2 2 3 2 2 2 2 2 2 2 आजाएगा 6 भार आजाएगा रूट तो रूट अंदर इसको अगर हम और सोल्ब करते हैं 1.414 रखते हैं तो कितना आएगा 6424 टू केरी 648 6424 टू केरियर 8.4 समधिंग या फिर 8.5 सेंटीमीटर गोल देंगे से हम ऐसे ही अगर यह कह रहा है कि इसमें थर्ड वाला उप्शन है कि एसी 9 सेंटीमीटर एभी 7 सेंटीमीटर है तो ए डी निकालो इस बार हमें क्या करना समय इस बार इसमें क्या करना है इस वार इसमें हमें क्या करना है यह दिफाइंड करना है तो हम अगर इसे इस तरी के सब फिकर बना रहे हैं A, B, C और यहां पर यह D इसमें अगर हमें इस वार क्या दिया है A, C की वैलू 9 दिये A, C की वैलू 9 दिये A, B की वैलू 7 दिये, A, B की वैलू 7 सेंटिमीटर दिये तो आपको क्या फाइंड करना है? A, D फाइंड करना है अगर आपको A, D फाइंड करना है तो आपको फिर रिलेशन याद होना चाहिए जैसे हमने उबर वाले में किया था अगर इसमें हमें गीमन किया है A, C इक वैलू 9 सेंटिमीटर, A, B इक वैलू 7 सेंटिमीटर, फाइंड करना है किया है आपको A, B तो आपको पता होना चाहिए कि A, B इक बार गर केया है शहूटे वारत रेंगल बड़े बाले गता है A, B कवार किसके कि खवाला है AD into AC, AD into AC क्वाला था, 10 into AC AB कितना है, 77 को सेंट बार कर देंगे, AD नहीं पता AC है, 9 आब हम क्या करेंगे यह 49 हो जाएगा पूर यह 80 इन्टु नाइन दिवाइड कर देंगे 49 डिवाइड बाइन एड हो जाएगा मिक्स प्रेक्शन में लिखेंगे 95454 अपॉर नाइन सेंटिमेटर इकल्स टू एड ठीक है यह होगे हमारा कोश्चन नंबर 90 कम्प्लीट कोश्चन नंबर कोश्चन नंबर 20 करते हैं हमके की पीक्यूर की विलीट दिया है यहांपर भर यह पर ऑपकार यह और रही की तने यहां रेश्या पर यहरा रोर यहां पर न किया है क्यों ल प्रोडूस करती है तो हैंपर फॉइन करना है क्या है find करनी लेंद्ट फिन यड्ट आरहन पिन लैंद्ट ने और esos वापने और और यह ह interess देखेंगे इन triangle P, L, N में न triangle देखेंगे Q, L, R में ये दोनों triangle हमारे similar होंगे कैसे ये वाला angle इसका इसके equal होगा और ये वाला angle इसका इसके equal होगा ये तो vertically buttons होगा ही तो ये दोनों हम इसमें लिख सकते है angle क्या कि L, P, N L, P, N किसके equal है? एंगल L R Q के L R Q के एंड एंगल यह वाल एंगल P N L या फिर L N P L N P किसके एक वाल एंगल L Q R के L Q R के यह आपको पता ही होना चाहिए क्या है alternate interior angle क्यों क्योंकि यह side हमारी क्या है यह side हमारी parallel लेंग क्योंकि प्यालोग्राम की sides है तो triangle P L N हमारा क्या हो गया similar होगा triangle Q L R से और अगर यह similar होगा तो पी एल और यह इंप्लाई करेगा पी एल और क्योएल का ratio किसके एक्वल L N और L R के और यह किसके ने दिया है हमें PL yes PL तो रेशो ठीरी दिया ना इसना में तो पी एल और क्यों किल और क्यू क्यू एल क्यू यहां पर अल एफिया और इन और आर स्टैक मिस्टेक किया है तो किसके कुछ संे आर के को सब्सकुले तो इसक क्या लिक्किन को इस टाइंगल को लिखेंगे अकर कि किसके पटिए को यहां पर हम ऑप करेंगे इसमें अब करेंगे पीयल और आर को डेशोार आल का अले टेशों किसके एको लोगा ल और पटा है आपर इसने आन आनका है इसका नहीं पता है इसका नहीं पता हमें धुरल रहीं हाई 10 अब हम इसका यूज करेंगे इस वाले पार्ट का पी कितना हो जाएगा हमारा 3 डिवाइड बाइड बाइड टू इक्वास टू पी एन डिवाइड बाइड बाइड टैन इसे कैंसे कर लो 15 गया तो हमारा 15 सैंटी मिटर्फ बढम हमें चाहिए घूर कि और color करने के लिए मैं हमें क्या करना पड़ेगा इस आ करने के लिए हम इसे स्कt displays में इसे था ए न को इस कर लो इन दूर्वर का एंगल कर लो यह वाला चाहेगा और यह साथ फ़ेरल यह यह रांस वर्सल को गया यह वाला इंगल इसे इसके यह वाला इंगल वाला इसके यह रो सकते हों और देखुए हैं आप कैसे करेंगे साइक वाला मतलब इसका और मैं कैसे फाइंड करेंगा देखेंगे इन ट्रैंगल किसमें इन ट्रैंगल रड्डियो में और यल एम में एंड आहलं पी एल क्यूंगे टी एल P L Q के सिमिलर कैसे इसको हम दिखा सकते हैं सिमिलर कैसे L R M L R M एकको लोगा किसके L P Q के L P Q के एकको लोगा एक ठीक है N angle L M R L M R ये किसके एकको लोगा L Q P के L Q P के ठीक है ये क्या हमारे पास alternate interior angles है alternate interior angles तो therefore triangle क्या हो गया हमारे पास R L M इसको हमने सही से लिखा है P L Q के similar हो गया by angle angle तो अगर ही similar हो गया तो R L और P L का ratio किसके एकको लोगा L M L Q के L R M P Q के R M और P Q के अब देखो इसमें R L और L P का ratio R L और L P का ratio 2 ratio 3 दिया तो जब 2 ratio 3 लेख सकते हैं L M और P Q में correlation ने दिया लेकिन हमें क्या दिया है R M और P Q की value दिया है R M हमें find करना है और P Q की value दिया हमें 16 तो यहां प्रेसे 16 अखिलेंगे तो 2 upon 3 into 16 equals to R M R M की value है कैंसिल नहीं हो रहा कितना रहा है 32 upon 3 R M